नमस्कार, मैं हूं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। लगातार बिहार में कोरोना संकट गहराता जा रहा है, एक के बाद एक नए संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं। बिहार के गोपालगंज की बात करें तो वहां पर आज दिन का सबसे बड़ा संक्रमण अपडेट सामने आ गया है। बिहार के स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव की माने तो 29 नए संक्रमण के मामले सामने आए हैं, जिसके साथ राज्य में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर के तेरह सौ बिरानवे पर पहुंच गई है। बिहार के गोपालगंज की बात करें तो गोपालगंज में सबसे ज़्यादा 22 संक्रमण के मामले सामने आए हैं और ये इसमें इन 22 मामलों में 12 मामले अकेले गोपालगंज सदर इलाके के हैं, जबकि बाकी जो मामले हैं वो मांझा एक जगह है वहाँ से जुड़े हुए हैं। तो 29 कुल संक्रमित मामले सामने हैं जो तीसरा अपडेट जारी किया गया है। उस उन आंकड़ों की अगर बात करें तो उसमें गोपालगंज जो है वहां पर एक साथ जो है कुल 22 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है कि 29 में 22 सिर्फ गोपालगंज से हैं और गोपालगंज में 22 कुल मामलों के 12 मामले गोपालगंज के सदर इलाके से और 10 मामले जो हैं मांझा इलाके के हैं। तो ये स्वास्थ्य विभाग ने अपडेट जारी की है। उसके नीचे अगर आए तो वहां पर भागलपुर की बात कर लेते हैं तो भागलपुर में 4 जो संक्रमण के मामले वह सामने आए हैं और ये मामले जो हैं नाथनगर, नौगछिया से 3 और नाथनगर में एक संक्रमण के मामले सामने हैं। katihar की बात करें तो अजमा नगर से एक मामला सामने आया है, वहीं अरवल के मथिया में 2 संक्रमण के जो मामले हैं वो सामने आए। तो इस तरीके से राज्य में कुल जो संक्रमित मरीज हैं उनकी संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है और ये संख्या बढ़ते बढ़ते तेरह सौ बिरानवे पर पहुंच गई है। तो ये अपडेट तीसरा है, लेकिन इसके पहले 37 लोगों के संक्रमण के साथ दूसरा अपडेट सामने आया था, जिसमें ज़्यादातर लोग बेगूसराय जिले के थे और गोपालगंज के थे। तो गोपालगंज में संक्रमण का ट्रेल बहुत तेजी से बढ़ रहा है। आज सुबह से लेकर के अभी तक की बात करें तो अलग-अलग अपडेट जो है वो सामने आ चुके हैं। आ, कुल 3 अपडेट, तो 3 अपडेट की अगर बात कर लें तो जो जो दूसरा अपडेट था उसमें गोपालगंज को लेकर के जो है आ, वो 9 मामले सामने आए थे और 22, तो 9 और 22 अगर आप जोड़ लें तो गोपालगंज में जो है वो 32 जो मामले हैं, इकतीस मामले जो है माफ कीजिएगा, वो सामने आ चुके हैं। तो गोपालगंज में कोरोना संक्रमण का ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है। बिहार की बात करें तो इस वक्त सबसे ज़्यादा संक्रमण के मामले बिहार की राजधानी पटना में हैं, उसके साथ साथ दूसरे ज़िले हैं जहां पर अब आंकड़े जो हैं 100 के ऊपर जा चुके हैं। और गोपालगंज में जिस रफ्तार से संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है कि आने वाले वक्त में गोपालगंज भी जो है एक बड़ा हॉटस्पॉट बनकर के निकल के आएगा। तो बिहार में संक्रमण का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। अब करीब 1400 के आसपास में मरीज जो हैं वो संक्रमित होने वाले हैं। आंकड़ा तेरह सौ तिरानवे का है। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।